जहिन मेरे प्यारे दोस्तों आज सिच्छ बढ़ते लिखित परिक्षा का एक महत्वपून टॉपिक आपके बीच लेकर आएं जो दिवीद के पाठिकरम में जीएस और जीएक अंतरगत प्रमक ब्यक्तित्तु के पाठिकरम में दिया गया है मनिया आपके सिल्बस में एक प्रमक ब्यक्तित्तु हैं यह कर्चा इलेने पिद्रगेश की तरफ शमयापके लिए एचे गेस्ट फेकल्टी के रूट में निश्वल के लेकर आया हूं और यह वीडियो अगर आप हविश्व में एक सरकारी अध्यापक के अध्यापिका बनना बंद को लेकर अध्यन करेंगे जहांसे आपके परिक्षा में दो प्रश्न आसानी से पूछे जाते हैं तो आप सभी साथ ही जो लोग इस क्लास को प्रदिन रात साड़े नौ बजे आखर लाइब लेते हैं उन सभी साथ ही को आप क्लास के सुरुवात करने चाहिए दीना स पाठ करम में यह आपके शेलबस में दिया गया है स्री पेरमदूर किसका जन मस्तली है तो याद रखिएगा यह आपके पाठ करम में है मैंने पहले ही बता दिया इसलिए इस प्रश्न का जबाब होगा स्री रामनुजन चाहर अगर आप एक सरकारी से चप बनना चाहते हैं इस वीडियो के अंदर तक बने रहेगा विष्ट कॉपी कलन मैंने आपको बता दिया ज्यान दीजिये इस बात को तो देखिए श्री रामनुजन जिनका जन्म एक हजार सात्रह में हुआ था एक हजार सात्रह में कहां पर हुआ था श्री पेरमदूर में हुआ था यह आज क तहां पे है तमिल नाडू में है और इन्हें बैस्टरण द्रवब के शंपूर्ण दर्शन सात्र में सबसे ज़्यादा आचार का दर्जा शंवान मिला इन्हें विशिष्ट द्याद्ट दर्शन का प्रतिपादन किया जी हां इन्होंने विशिष्ट लिखना चाहें तो पूछा जा सकता है हिंदू पुराणों के अनुसार रामानुजम का जिमन लगभग 120 साल तक था और इनकी मृत्यू एक हजा श्रहतिस में जाकर होती है मने लगभग इनका जीवनकाल अगर देखा जाए तो जीवनकाल 120 का था ठीक है चलिए कुछ लोग मानते हैं कि तिरुपती आंदर प्रदेश में हुआ था अगला प्रश्ण है कि रश्र मंडल का महा स्ची चुना जाने वाला पहला भारती कोन था वेलकि मैंने आपको पहले बताया सिच्छक बृति लिखित परिक्षा जूनियर और प्रामरी के लिए ये सीरीज आपको काफी मददगार होगी यहाँ पर प्रमुक बेतित भारत के बिश्र के जो परिक्षा में पूछे जाते हैं या पूछे जा सकते हैं उनका पूरी तरह स शंकलन किया गया है राष्टमंडल का महासची चुना जाने वाला पहला भारती कौन था डिस्पले प्याक के शामें प्रशन है वीडियो के अंदर तक बने रहेगा सभी प्रशन का सभी साथी जवाब देंगे गलत या शही आप सभी कुछ प्रशन का जवाब जरूर देना है देखिए कमलेश सर्मा इस प्रशन का शही जवाब होगा जी हां कमलेश सर्मा राष्टमंडल महासची चुने जाने वाले एक पहले भारती थी इन्हें 2008 के कौन से 2008 के राष्टमंडल खेल का महासची चुना गया था ठीक है फिर आजे चलकर ये 2012 में फिर दुबारा चु हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रशन के तरफ सिच्छक भरती लिखित परिच्छा जूनियत और प्रहमरी की महागाता चरीज में बीवित में आज हमें लोग प्रमुक व्यक्तित्त को पढ़ने जा रहे हैं अगला प्रशन है स्रिलंका की पहली महिला राष्टपती कौन पहली महिला राष्टपती तो दोनों का जवाब एकदम सेम होगा दोनों का जवाब एकदम बराबर आएगा कि विश्र की पहली महिला राष्टपती कौन थी अच्छा एक बार मैं आपसे पहले कह दूँ कि जो लोग वीडियो में जुड़े हुए हैं पहला काम दे वीडि अच्छी चीजे लोगों तक पहुचेंगी और कर भला तो हो बहला मैं हमेश अच्छा काम करता रहा हूँ और पहली बार में बिटीशी के तुरंत बाद यूपी टेट सूपर्टेट मेरा हो गया और मैं अन्तोगत्वां आप सबकी आशिरवात के आपके माता-पिता के से आपको भी बेशिक परिवार का हिश्चा बनने में आपकी मदद करूँ इसलिए आपका दाइद तो होता है कि वीडियो को लोगों तो पहुचाना शेयर करना सिलंका की पहली महिला राष्टपती जो थी शिरी माओ भंदार नायके ये विश्व की पहली महिला भी राष्टपती थी आप जानते रहेगा इन्होंने 21 जुलाई 1960 को पदभार ग्रहन किया ये विश्व की पहली महिला राष्टपती है ये बात ध्रान लिएगा ठीट इसलिए इस प्रिष्ण का उत्तर क्या होगा 12 जुलाई 960 ठीट है हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रिष्ण की तरफ अफ्रिका के गांधी के नाम से कौन महसूस मैं शुहूर है अफ्रिका के गांधी के नाम से कौन महसूस मैं शुहूर देंगे एकदम आसान प्रिष्ण है जी हाँ शुह साथी फटाफट करें इदिकी इन्हें 1994 में 1994 में अफ्रिका के अफ्रिका का अस्वेत राष्टपती चुना गया था इसलिए ये काफी महत्यपूर आपके लिए होगा एकदम सही जबाप लोगों ने बताया नेंसल मंडेला इसका राइट एंशूर होगा जी हाँ जिन साथ ही उन्हें इस प्रश्ण का उत्तर नेंसल मंडेला दिया है हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्ण की तरफ ये अफ्रिका के अस्वेत राष्ण पती 1994 में बने थे हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्ण की तरफ इसकी इन साथ चाहें तो कर ले अगर सरकारी से इच्छक बनना है, सरकारी नौकरी करना ये वीडियो आपके लिए काफी महत्यपूर और यादगार होगी भारत में लोक नायक की पदिवी के साथ कौन समंदित है, काफी महत्यपूर प्रशन है, जो साथी वीडियो को लाइक देख रहा है सबीज साथी पताफट कॉमेंड करके बताएं, देखिए शंपूर करांथी, एक पुछा जाता है, साथ मुमीद करता हूँ कि आप सबीज साथी का जवाब जरूर देंगे, शंपूर कॉरांथी के प्रशन करके बताएं, तीहाँ पर भी होगा, इन दोनों का उत्तर एक ही है जिन साथियों ने इस प्रस्ण का उत्तर जै प्रकाशनाराण दिया है उनकी सही उत्तर है, ध्यानती जेगा यहाँ पे डोप्रस्ण हुआ, कैसे मैंने आपका दोप्रस्ण तयार कराया, पहला प्रस्ण है कि भारत में लोकनाय की पदवी के साथ कौन संबंदीत है, दूसरा प्रश्ण में आपको बताया कि संपूर क्रांती के प्रिंटा कोन है तो जैप्रकाशनाराण आपके दो प्रश्ण हो गए आगे हम लोग पढ़ेंगे जब हम लोग आधुनी भारत के तिहास पढ़ेंगे जो आपके सेलबस के अंदर है लाला राजपत राई को पढ़ेंगे ठीक है फिर बाल गंगादर तिलग को पढ़ेंगे मदन मुहन मालिवी ये भारत के महन बेक्तित में है और आपका यहां से सलेक्ष्ण अगर लेना है इन सभी को पढ़ना है लेकिन आगे पढ़ना है कि अगली टॉपिक जब हम विवीत खतम करेंगे क्योंकि दो दिन के बा बंदू बादों से समाज बनता है और अंतता समाज से बनता है श्रभी साथी फटा फट कमेंट करेंगे और कमेंट करके दियेगे प्रश्ण का जवाब देंगे जी हां मैं कुवर कहता है बंदू बादों से समाज बनता है और अंतता समाज से राज बनता है क्या बनता है र इसलिए इस प्रश्ण का उत्तर D होगा, जिन साथ ही ओने इस प्रश्ण का उत्तर D दिया है, उन सभी के जवाब पूरी तरशे शही हैं, हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्ण की तरब, अगला है मुक्ति शामानी इच्छा सक्ति का पालन करने में, ये कथन आपके सिछ का ये कथन है, इसलिए एक कथन याद रखेगा, जो बार-बार परिच्छा में पूछा जाता है, मुक्ति समानी इच्छा सक्ति का पालन करने में, ये कथन किसका था, ठीक है, शबी साथी जरा फटा-फट कमेंट करके बताएं, ये किसका होगा, यहाँ पर ये रूसो कथन होगा, ये रट्टा मार दीजेगा, मुक्ति समानी इच्छा सक्ति का पालन करने में, ये कथन रूसो का है, एकदम रट्टा मार लीजेगा, व्योंकि भविश्च में ऐसे प्रशन आपके परिच्छा में जब पूछे जाएंगे, व्योंकि मैंने बताया कि सुपर ट्रेट जो था, व्योंकि मैंने आपको, मैंसे ही स्रीज ले करा है, ताकि आपको जो परिच्छा वाली प्रशन है, जो प्रिवेश ये परिच्छा में पूछे जा सकते हैं, उनकी स्रीज है, हाँ, थोड़े कथिन प्रशन है, कथिन प्रशन हल करेंगे, तो सबसे बड़ा प्रश्ण के दीने अटिन करेंगे जी हां Garrett Horden ने किया था किषने Garrett Horden ने कब कहा था 1968 में इन्होंने साजय प्रकितिक संसाधन पर अपनी थिमिस प्रतिपादी की थी हम आगे बढ़ रहे हैं अगला पर थोड़ा सरल हो सकता है ध्यान दीजेगा एकदम आसान सा प्रशन है हलुआ वाला प्रशन है जितने भी इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं सिच्छक सिच्छका अध्यापक अध्यापिक जो भी वो बताएंगे कि नेमिकित में से वो बत्ति कौन है जिने भारत का राश्पती बनने से पहले भारत रत्न का आवाड मिला था एकदम यूनिक प्रशन है अगर आप सभी साथी फटापट जरू कमेंट करके बताएंगे जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे ह विशूल क्लास प्रद्दिर रात साड़े नौ बजे इलनी भी दुर्गेश पर लाइब चलती है जिसका लिंक आपको टेलीग्राम पर दुर्गेश सरसर करके इलनी भी दुर्गेश पर फेस्बूक पेजी लेनी भी दुर्गेश पर उपलब्द होगा शभी साथी था किश्णन क्योंकि इन्हें 1954 में भारत रत्न मिला था ध्यान दीजेगा इस बात को और यह राष्टपती जो होते हैं वो कब से कब होते हैं यह राष्टपती यह 1962 से लेकर 1967 तक यह राष्टपती रहते हैं इसको उन्हों को राष्टपती बनने से पहले भारत रत्न का प डाक्टर एपी जब्दुल कलाम को फिर इसके बाद डाक्टर एपी जब्दुल कलाम ऐसे हैं जिने राष्टपती बनने से पहले क्या मिला था भारत रत्न मिला था याद रखेगा कलाम को कलाम कलाम सरो कम मिला था ध्यान दिजेगा कलाम सर को 1997 में भारत रत्न मिला था भारत रत्न मिला था लेकिन ये राष्टपती बनने थे कब ध्यान दिजेगा 2002 से लेकर 2007 तक ये राष्टपती थे तो भारत में दो ब्यक्ति ऐशे हैं मेरी बात को ध्यान कियेगा यहां पर दो ब्यक्ति ऐशे हैं जिने राष्टपती बनने से पहले भारत रत्न मिला था पहले ब् जिन 1904 ने भारत रतन मिला था और वो भारत के राष्टपती 62 से संसट रहे थे ठीक हैं दब कि दूसरा दूसरा धान दीजेगा टक्टर एपीज अब्दुल कलाम पैसा नहीं कटेगा मालिक लेकिन कर भला तो हो भला हमने अच्छा काम किया हम पहली बार में सेलेक्ट हुए और आप भी अच्छा काम करिए नेक काम करिए पहली बार में आपका चैन्ज जरूर होगा आगे बढ़ने एकले पश्ण की तरप, अगला पश्ण है पहला भारती कमांडर इन चीफ कौन था, जो भी साथी वीडियो को लाइप देख रहे हैं, सभी साथी फटा फट कॉमेंट करके बताएंगे, ठीक है, ध्यान दीजेगा, पहला भारती कमांडर इन चीफ कौन था, भी साथी गलत या सही जवाब जरूर देंगे यहां पर ध्यान दीजेगा के एम करियपपा इसका सही जवाब होगा यह कब बने थे 1949 में जी हां दोस्तों एकदम सही जवाब है आप सभी का 1949 में बने थे इसलिए इस पैसने का उत्तर क्या होगा 20 का राइट एंशर होगा मैं आगे बढ़ना उगले प्रश्णी की तरफ अगला प्रश्ण आपका है भारत का पहला फिल्ड मांसर कौन था जो भी साथ इस वीडियो को लाइट देख रहे हैं फटा फट सब कमेंट करके जवाब देंगे आपका जवाब गलत या सही हो लेकिन आपको प्रश्ण का उत्त जरूर देना है जी हाँ सातियो जितने भी भावी सिच्चा को सिच्चा है सभी जरू कमेंट करके जवाब देंगे भारत का पहला फिल्ड मांसर कौन था ठीक है भारत का पहला फिल्ड मार्सल कौन था एकदम से मतलब ऐसे प्रशने जो आपको जानना चाहिए ये था जे एन एप पे मानिक्सा कौन था मानिक्सा था ठीक है ये पहले फिल्ड मार्सल थे और ये 1971 इनके बारे में हम लोग कभी पढ़ेंगे तो बताएंगे जब हम पढ़ाएंगे आपको कभी अगर पानिले दिस पढ़ाएंगे कि ऐसे आजाद हुआ तब जरूर बताएंगे इनके बारे में अगला प्रशन आपके शामने है ये गोश्रा किस्नी किया था कि लोकतंत्र ऐसी सरकार होती है जो जनता की जनता द्वारा जनता के लिए हो कापी यूनिक प्रशन है और ये अगर आपने बता लिया इसका मतलब आपके अंदर सिच्छक बनने के गुण कूट कूट के भरे हैं तो जो भी साथ इस वीडियो को लाइफ देख रहे हैं जल्दी से फटाफट लाइक कर दीजे यार पैसा नहीं लगेगा ठीक है वीडियो को लाइक करने का आप लोग की संख्या इतनी और लाइक नहीं कर रहे हैं यह यह बताईए जनता की जनता द्वारा जनता के लिए शासन यह किसने कहा था बताईए सभी साथी फटाफट कॉमेंट करके नहीं बताएंगे आप लोग यह कहा था अब्राहम लिंकन की परिभाशा है ध्यान दीजेगा टू दा पिपोल टू दा पिपोल बाई दा पिपोल ठीक यह किसका कथन था यह अब्राहम लिंकन था यह लोग तंद की परिभाशा है ठीक उस समय यह वहां के राष्टपती थे जिस समय इनों ने कहा था टू दा पिपोल बाई दा पिपोल एन फार दा पिपोल जनता का जनता द्वारा जनता के लिए जर शर्षान होता वही लोग तंद्र की परिभाशा है पूरी तरशं शही है हम आगे बढ़ रहे है अगले पश्ण की तरप आप लोग ऐसे इपारों का जवाब देत रीएगा याकिनन आप अगली बार जब मिलेंगे अगली भरती के बाद भावी सिच्छा को सिच्छका के रूप में होंगे हम अगली पैशनी के तरफ चलते हैं चाहे तब इसकी इंसोट क्लिक कर लें अगला पैशना आप के सामने भारत की पहली महिला राश्पती कौन थी जो वीडियो को लाइब देख रहे हैं वे इस कमेंट करके जरूर देंगे सबी साती फटापट कमेंट करके बताएगा जो सबी साती फटापट कमेंट करके बताएगे जो वीडियो को लाइब देख रहे हैं बतापट कमेंट करें देखिए एकदम सही जवाब दीजेगा एकदम हलुआ प्रश्णा है इससे सरल पर इच्छा में आपके प्रश्णा नहीं आ सकता ये देखना है कौन पॉन इस प्रश्णा का जवाब देगा जी हाँ जितने लोगों ने वीडियो लाइक किया इस वर करें वो अगली बार एक सिचक सिचका जल्दी से बने उनका हर बोला सही हो जाए देखिए स्रीमती पतिवा पाटेल ये बाराहों में राश्टपती की रूप में ये चुने गए थे कब 2007 में जी हां ये साथ से लेकर बारत थे ये 2007 से लेकर बारत तक 12 में राश्टपती की रूप में का कारेकाल था और ये है भारत की पहली महिला और एक मात्र महिला राश्टपती बारत की रही है इसलिए इस प्रश्ण को उत्तर याद रखिएगा ठीक है मैं आगे बटना अगले प्रश्ण की तरफ आप लोग पूरी तरह से वीडियो को देखते रहेगा नोट्स बनाते चलिएगा अगर आपको सिच्छक भरती पर इच्छा में बहतर स्कोर करना है अगला प्रश्ण इच है भरत में हरित क्रांती के जनक माने जाने वाले कौन थे कहां के थे सबी साती फटाफट कमेंट करें और इंग क्लास से नोट से समधित अगर कोई आपको जानकारी चाहिए तो यह इलनी बिद्दुर्गेश के आपिस का नंबर यहां साब जानकारी ले शकते हैं और इलनी बिद्दुर्गेश पर हमारी क्लासेश पुरी तरह से निशुल्ग चलती हैं साड़े नौ बजे आके लाइब आप लोगों पढ़ना यह क्लास प्रत दिन साड़े नौ बजे चलती है जिसका लिंक आपको टेलिग्राम पे दुर्गेश सर सर्च करके मिल जाएगा इ क्यों यसे जिनाटेट एस्टेटाप अमरीका के थे क्लियर हुआ जिया नार्मल बॉर्लाग हरित करांती के जनक वाने जाने वाले कहां के थे लेकिन अगर पूछा जाता कि एस स्वामीनाथन कहां के थे अगर यह पूछा जाता एस स्वामीनाथन तो यह भारत के थे यह कह सब्सक्राइब करेंगे जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहें वह अंदर तक बने रहें वो फटाफट जबाब दें कितने ऐसे से चख हैं जो इस वीडियो को यार आप लोग जल्दी से वीडियो को शेयर करें जादा जादा लोगों तक पहुचाएए यार कमसकम एक हजार संक्या प्लस करें इस से बहतर अगर कोई पढ़ा दे तो अगले दिन से चैनल पर मत अगर आपको लग रहा है तो कमसकम एक हजार से उपर संक्या बढ़ाएए या आपकी जिम्मेदारी है ध्यान दीजेगा इस प्रशन का उत्तर होगा ये बिलियम गौड होगा ये एम श्वामिनाथन ये भारत में भारत में हरित क्रांती ठीक लेकिन बिलियम गौड जो थे जियां विलियम गौड 1968 में कब 1968 में United States Agency for International Development के निदेशक द्वारा परियोग किया गया था ठीक है सबसे पहले इनके द्वारा विलियम गौड के द्वारा किया गया था ये कहां के थे निदेशक United States Agency for International Development के निदेशक थे कौन विलियम गौड इस प्रशन का उत्तर एस कराए चैंसर होगा आप लोग जानते रहेगा हो सकता है आपके परीच्छ में पूछा जा सकता है ठीक है नार्मन बोलाग जनक है जी हां अगर कोई पूस्ष देगा कि नार्मन बोरलाग मिलारमन बोरलाग, ठीक है, ये क्या है? ये जनक है, कहां के बिश्व के? ये बिश्व में हरित क्रान्ती के जनक है, इसलिए प्रश्व के उत्तर में याद रुखेगा, ये परिच्छा में गलती मत करियेगा, विलियम गौर्ड सब्द को गढ़ा था, प्रियोग किया था, नामवर ब हविश्व में कभी आप्रस्ण गलत नहीं करेंगे विश्व में हरित करांती का जरक नार्मल बोरलाग भारत में एश्वामीनाथ हैं जबकि इस सब दिकापरियोग बिलियम गौड ने किया था हमागे बढ़ना है कि यह प्रस्ण की तरफ चाहे तो पिसकी इंसौट क्लिक कर अगला है सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा या गीट किस ने लिखा था जो भी साथ इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं वे शबी साथी फटाफट कमेंट करेंगे और कमेंट करके श्चने का उत्तर जरूर देंगे शबी साथी फटाफट कमेंट करें जो लोग मैंने ये पढ़ाया हुआ है शबी साती इबढ़ा उना-धुड चुमस Santas, दे jest वीडियो को लइक देख रहें, शबी साती ठीक है शबी साती इबаний आपकी आपके हाथ में करते हो महिला मुख्यमंत्री थी किसे राजी की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी फटावट कमेंट करिए जो लोग वीडियो को लाइप देख रहें फटावट कमेंट करिए यार पता है जितने लोग वीडियो को लाइप देख रहें उत्ते लोगों तर लाइक नहीं किया है आप क्रिपलानी इस प्रस्टन का सही जवाब होगा जी हां यह प्रथम मुख्य मंत्री थी कहां की उत्तर प्रदेश की थी जी हां यह उत्तर प्रदेश की मुख्य मंत्री थी उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्य मंत्री मुख्य मंत्री थी अगर यह कारेकाल पूछी दिया जाए तो 63 से लेकर 1967 से 1967 तक था ठीक है यह सुचता के लिपलानी जो थी यह किसी राजी की प्रथम महिला मुख्य पहली राजिपाल कहां कि थी कमेंट करके बताईएगा धान दीजेगा और बिजलची पंडित क्या थी यह कमेंट करके बताईएगा यह भी पहली महिला थी शवी साथी फटाफट कमेंट जी हाँ यही उत्तर प्रदेश के राजिपाल थी सरजी नेडू इसका सही जवाब है इसका राइट एंस्वर है हम आगे बढ़ना करें पस्टन की तरफ आप लोग इस वीडियो को जुड़े रहिएगा यकिने आपके दामन में सरकाली नोकरी जरूर गिरेगी क्योंकि आप अपना बेस्ट दे रहे हैं अगला पस्टन है कौन सा लंबी दूरी टेलीफोन के व सबी साती फटाफट कॉमेंट करते रहिएगा जी यहां सरफरोसी की तमना आप हमारे दिल में देखना है जोर कितना बाजिवों का तिल में बहुत बहुत धन्यवाद है सभी का आप लोग इस तरह लोगों को जोड़ते रहिए शेयर करते रहिए वीडियो को लाइप करते रहिए और सेलेक्शन दिलाना हमारा काम है मेहनत करना आपका काम है अलग जेंडर ग्राहम बेल इसका राइट एंसर होगा जितने साती उन्हें डी को ताला लगाया था उनके जबाब पूरी तरह से सही थे यही जबाब आपको परिचाहाल के अंदर देना है अगला सवाल यह डिस्प्ले पर है जेपी डनलक ने किसका विरकार किया था सभी साती फटाफट कॉमेंट करें जो लोडियो को वीडियो को लाइब देख रहे हैं एक हवाई जहाज का ध्यान दिजेगा राइट ब्रदर्स राइट ब्रदर्स था कार गदर पूछ लिया जाए तो कौन सब्편ित काथला से का बेंज थि नहां है राबेर टायर के जिया टैनलॉफ जिसे ड्रैनलव अला गद्द्धा कहते है इसलिए प्रश्ण का उत्तर क्या होगा शबी साती जरा फटा फट कमेंट एक बार करें कमेंट करके बताएं आप किस जिले से हैं कि आपने जिले मिस वीडियो को शेयर करें या नहीं रबर टायर इसका जबाब सही है शबी साती वीडियो को लाइब देखने वाले जो वीडियो को बात में देखेंगे वे शबी बताएं आप किस जिले से हैं कमेंट करते रहेगा रबर टायर डनलब इस परशन का उतर्शी होगा हवाई जाहत रबर बर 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 ब्रदर्स है ठीक है और ये द्धा है जी रा ब्रदर्स और काल बोन बेंच ठीक है हम आगे बढ़ने के लिए परशने की तरफ जिया साती हो जुड़े रहेगा अपने अपने जिलों स अगला परशन है आपका जल रोधक रेंकोट का बिसकार किशने किया था हम सभी Health गौना पनेट करके बताहएं कि जल्लों दक रेंकोट का विसकार किशने किया था वहते इसे तो को ये वाटर जी हाँ वाटर प्रू रेन कोट काविसकार किशने किया था शबी साथी पर पटाफट कॉमेंट जरूर करेंगे जी हाँ उत्तर पदेश के लगबग सभी जन पदोश्य आप जूड़े हुए हैं चलिए बहुत अच्छा लगा एक परिवार की तरह बन जा रही यानि पर द्रगेश जहां ब्याजे गेश फैकल्टी ग्रूप में निसुल को मैं आपके पढ़ाने के लिए आया हूँ जी हाँ इस प्रशन का उत्तर होगा चार्स मेक्टिंश ने 1824 में किया था जी हाँ इस प्रशन का उत्तर शी होगा रावटू किसका किये थे कॉमेंट करके बताएगा विलियम हारवे यह दोनों किस देविसकारक हैं इन दोनों का जबाब आप कमेंट सेक्षन में दीजिएगा अगर वीडियो को लाइफ देख रहे हैं तो लाइफ जबाब दीजिएगा बहुत यह अच्छा लगा आप लोग के साथ साथ जी हाँ जो जिस जन ठीक है सभी साथी फटाबर कमेंट करिए जो लिए वीडियो को लाइज जेकरें कमेंट करिए डाइनामाइटिक दिम इन्पोर्टेंट है क्योंकि मैं आगे जब पढ़ाऊंगा प्रुषकार जब मैं आपको नोबल प्रुषकार पढ़ाऊंगा तब इसका जिक्र में बढ़ चरूर करूँगा अलफ्रेट नोबल इन्ही के नाम पर आज भी नोबल प्रुषकार दिया जाता है एकदम सही बात एकदम नैट्रोग्लिसरिन का प्रियुक्त किया था इन्होंने इसके निमान में इन्होंने नैट्रो ग्लिसरिंग का प्रियुक किया था और ये डाइनमेटिक मिस्पोटक है अल्फरेट बेगनर, अल्फरेट नोबेल इनी के नाम पर आज भी नोबेल प्रुषकार दिया जाता है एक छोटा सा प्रस्ण मेरा है कि नोबेल प्रुषकार कितने छेत्रों में दिया जाता है जी हाँ साथी में तो कमेंट करके बताते रहिए कमेंट करते रहिए और बताइए कि नोबेल प्रुषकार किल कितने छेत्रों में दिया जाता है आज देखना है क्योंकि ये परिक्षा में पूछा जाता है ऐसे मैं परुषकार के एक वीडियो लोगा लेकिन मैं ये चाहूंगा कि आप जरूर बताईए जरूर बताईए सबी साथी कि कुल कितने छेत्रों में नोबेल दिया जाता है एकदम सही जवाब कि 6 छेत्रों में न सबी साथी हम अगले पस्टन की तरफ बढ़ रहे हैं अगला पस्टन है निम्लिकित में से कौन बैग्यानिक ने सिनेमा या चलचित्र के अभिषकार का स्रे दिया था जिहां दोस्तों सबी साथी कोमेंट करके बताईएगा सबी साथी जो लोग इस वीडियो को लाइप दे लेकिन माइकल फराडे कोमेंट करके जवाब दीजेगा अब आपको पता हो गया कि लो मिरी ये ब्रदर इसका सही जवाब होगा एकदम थोड़ा सा दिमाग लगाईए जो प्रशन आपको नहीं ब्याता वो प्रशन आपको समझ में आ जाएगा जी हमारे शाथियों बहुत भारती नुकलियर बिज्ञान का जनक किशे कहते हैं शबी साती जरा फटा फट कॉमेंट करें डेली क्लास सारे नो बजे आपको इलरने बिद्दुर्गेश पर लाइब चलती है जहाँ पर एक कई लच्छ आपके लिए एक लच्छ नुक्ती पत्र और उसी की लच्छ में और मैं उमीद करता हूँ आप इस वीडियो कहने तक जरूर बने रहेंगे भारती नुकलियर बिज्ञान का जनक किशे कहते हैं बहुत आशान सा प्रश्ण है जियां हो में जे भाबा एस प्रश्ण का राइट एंश्वर है जियां ये प्रमाड उर्जयायों के प्रथा मध इसलिए प्रश्ण का उत्तर एश्वरेश्ण का राइटेंश होगा जिए जवाब होगा जिया अब है ध्याबर कर दीजिए तो एकदम प्रश्ण आपका फिक्स से यहां से आता है जिए कि आपको अन्न किसी जंकारी के लिए आप इस नंबर पर जूड़ सकते हैं ठीक यह जोनपुर्जन पसिक लास आपके लिए निश्व की चलती है प्रदियर राज साड़े नौ बजे इलारम लगा लेजिए मोबाइल में अगर आपको सरकार या ध्यापक या ध्यापिका बनना ये वीडियो आपके लिए मददगार होगा देखे अमरिता पटेल के अगर हम बात करते हैं तो डेरी विकास इनका संबंद है एक प्रश्ण आपका तयार इंद्रा नूरी पेप्सिको एक नंबर तयार सुनीता नारायर पर्यावरन बिज्ञान एक प्रश्ण तयार नंदल नीले कमड़ी सोचना प्रदोगी साइंस और टेकनलोजी सोचिए कितना आसांग सा प्रश्ण है कितना मजेदार प्रश्ण है जुड़े रही है वीडियो पे जिसको साफ नहीं दिख रहा वीडियो के क्वाल्टी बढ़ा ले अपने और एकदम साफ साम नजर आएगा ये वीडियो सेलेक्शन के लिए आपके लिए होगा हम आगे बढ़ने प्रश्ण की तर प्रश्ण की तरफ अगला प्रश्ण आपके वीडियों साब्रक्ति है जिसने भारत और पाकिस्तान के बीच विभाजन करने वाले रेखा का सिमांकित किया था एकदम आसान प्रश्ण है यूकि आपको पता होना चाहिए उसी के नाम उस विभाजित रेखा का नाम रखा ग कमिशन ने किया था किस ने बौर्डर कमिशन ने किया था कब 1947 में याद रखेगा रट्टा मारते रही है सबी साती जुडे रहीएगा 1947 में जिहां सातियों जुडे रहें दिखिए एक रेड किलिफ सर रेड किलिफ ने रेखा का निरधारन किया था लेकिन इस रेखा को जो स्विकृति मिली थी वो कब मिली थी सत्रह अगस्ट 1947 को श्विकृती मिली थी एकदम रटा रटा है प्रशन है श्विकृत मिली थी कब 1947 में इसलिए इस प्रशन का उत्तर ये होगा आप लोग को समझे में आया देखिए भारत और पाकिस्तान का विभाजन एक धार्मिक विभाजन था याद रखिएगा या एक विभाजन था धार्मिक विभाजन था ठीक है हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्मी की तरफ लेकिन आप लोग बताईए सभी साथी तरफ फटा फट कमेंट करते रहे हैं जबाब देते रहे हैं और कितने लोग ऐसे हैं जो इस वीडियो को शेयर करेंगे वो आई कमेंट कर जितने लोग नहीं करने वाले हैं वो यहन कमेंट करते हैं वेकि सामने बोल देंगे तो मुझे भी अच्छा लएगा कितने ऐसे लोग हैं जो वीडियो को अपने मित्रों तक अपने गुरुप तक अपने शाथियों तो पहुचाएंगे कितने ऐसे हैं जो क्यों मजे लेने के लिए पड़ते हैं हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रशने की तरफ चाहें तो इस प्रशने का इसकी इंसौर्ट कर लें आप अगला प्रशने आपके बीच शायद आपको देख रहा होगा जो वीडियो को लाइप देख रहे हैं जरा फटाफट जरूर कमेंट करें माक्स निमलिखित मेंशे किस देश के थे शवी साती ज़र फटाफट कमेंच कर येगा जो लीजिस वीडियो को लाइप देख रहे हैं के जल्द ही आपको मिलेगी अगर कोई दिक्कत आप से हैं तो हमसे प्रशन पूछ सकते हैं ध्यान दीजिएगा कि जो भी प्रस्ण पूचना है तो मेरे बिटिगत ID पे है दुर्गेश सर के Instagram पे आप सवाल पूच सकते हैं बाकि इलर्नी भी दुर्गेश का भी Instagram है लेकिन आप मेरे बिटिगत पे भी पूच सकते हैं ध्यान दीजिएगा मॉक्स किस देश के थे सभी साते ज़रा कॉमेंट करके बताएं मॉक्स किस देश के थे ये प्रश्ण पूछा जाता है मॉक्स जर्मनी के थे याद रखेगा इन्हें काल मॉक्स कहते है क्या कहते है ये प्रश्ण आपके लिए काफी महत्पूर है समाजवाद के जनक थे किसके इन्हें समाजवाद का जनक या प्रेड़ता माना जाता है ठीक है यह वैज्ञानिक समाजवाद के जनक को माना जाता है हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रिष्ण की तरफ चलिए इस की इन्सोर्ट श्यान तो कर ले अगला है शलीम अली कौन थे शबी साती जरा फटाफट कॉमेंट करें यह वीडियो फेस्बूक पेज इलनी विद्रगेश यूटूब चैनल इलनी विद्रगेश दोनों पर इतनी मेहने से पढ़ा हो तो भाईया अनलाइक करने वाले तेहीं रहोंगे अगया ठीक है अगया द्यान दीजेगा आप लोग यह विख्यात पच्छी बैग्यानिक थे जियां सलीव अली एक पच्छी बैग्यानिक है इन्हें भारत का वर्ड मैन कहा जाता है इन्हें भार भरत का बैड मैन केहते हैं जी हां साथिम इन्हें भारत का बैड मैन मंने बैड मैन अफी इंडिया कहा जाता है इसलिए इस प्रषने का उत्तर कर अंसरो 80 और बीम प्रषने का कुमेंट करिएगा शबी साथी जवाब दीजेगा कि राश्ट शंग की प्रशंविता के आरेखन के बाद यह किसने कहा a living thing is born जड़ा कुमेंट करें शबी साथी फटा-फट कुमेंट करें देखिए इस प्रस्न का जवाब होगा बड्रो विल्सन यह 1990 में कहा गया था ठिक कप 1990 में कहा था अगला है आपके लिए जो बेक्ति किसी स्टेट में नहीं रहता वया तो संत होता है यह पशू होता है यह कथन किसका है सभी साथी फटाफट कमेंट करें जो बेक्ति किसी स्टेट में नहीं रहता वया तो संत होता या पशू होता है ये कथन किस्का है ज़रा फटाफट कमेंट करिए जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं बताइए यहाँ पर होगा अरस्तु इसका राइट एंसोर होगा अरस्तु इसका राइट एंसोर होगा डी पर ताला लगाते हैं हम लोग डी इसका सही जबाग है डी पर ताला लगाते हैं अगला पश्णाप की बीच है वो प्रथम महिला को थे जिसने साथ प्रमुक सागर तैरकर पार किये बताइए किस बिकल्प को ताला लगाया जाए सबी साती फटाफट कॉमेंट करेंगे किस बिकल्प पर ताला लगाया जाए अगर आप इच्छाहाल में होते तो कौन से बिकल्प को गोला करते ज़रा फटाफट बताइए जिसने साथ प्रमुक सागर तैर करपाल किया ठीक बताए सभी लोग कौन दिखें यहाँ पर इसका होगा बुला चौधरी सही जवाब होगा बुला चौधरी ने पार्क इस्टेट को 2004 में ज्यान दिजेगा 2004 में बुला चौधरी ने पार्क इस्टेट कौन सा पार्क इस्टेट को पार करते हुए सिलंका के तलय या मनार से तमिलैंडों की धनुस कोड़ी तक 14 घंटे तैर कर विश्व में एक नया किरतिमान स्थापित की यह पांच महादीपों के साथ प्रमुक सागरों को तैर कर पार करने वाली विश्व की पहली महिला बनी अगर हम इसको मैप में समझाना चाहे तो अम आपको थोड़ा सा देखे यह हमारा दच्छन भारत हो गया तो द्यान दिजेगा दच्छन भारत में यहाँ से देखे यह आपका जो क्षषटर है वो क्या है आपका रमसुरम सब्सक्राइब ऑर इने प्रमुक्ष आगरों के पांच साग्रों को सब्सक्राइब बीस का राइट अंसोर होगा बी पताला इसको लगाया जाएगा हम आगे पढ़ रहे हैं ठिक बुला चौदरिस का सही जवाब होगा क्लियर होगा आगे पढ़ें प्रसित समाज शेविका मेधा पाटे कर किस अंदोलन के संबंद में है जोड़ा फटापट कमेंट करिए मेधा पाटे कर किस अंदोलन संबंद है फटापट कमेंट करिए सब इतले फटापट कमेंट करें मेधा पाटे कर संबंद किस्ष्य है हाँ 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 कौन लेकर न हाँ हाँ ठीग हाँ प्रसित क्या थी और फ्राट कमेंट करें जोली वीडियो गोलाई देख रहें फटाबट कमेंट करिए समाथ सेविका मेधा पाटेकर किस अंदोलन से संबंदी थे एकदम आराम से बताईएगा नर्मदा बचाओं अंदोलन जिन सही बचाब जी हाँ एकदम सही जबाब बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओं अंदोलन कहां चे शुरू हुआ था सबी साथी कॉमेंट करके जबाब देंगे नर्मदा बचाओं अंदोलन मेधा पाटेकर का संबंद था जी हाँ एकदम सही जबाब आप लोग का नर्मदा बचाओं अंदोलन हमागे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्ण की तरफ अगला प्रश्ण आप के बीच है नर्मदा अंदोलन के पीछे प्रमुक प्रेरग बल किसका था प्रश्ण वही है थोड़ा सा पल्टा हुआ सबी साथ देरा फटाफट कॉमेंट करिए नर्मदा बचाओं अंदोलन के पीछे सबसे प्रमुक बल किसका था कॉमेंट करते रहेगा जबाब देते रहेगा बहुत बहुत धन्यवाद आप सुब को बहुत अच्छा लग रहा है क्लास हमें भी और आपको भी जी हाँ नर्मदा बचाओ देखिए यह सरदार सरोवर परियोजना का बिरोध करने को देश से फरवरी 1986 में कब ध्यान दिजेगा 1986 में मेधा पाटेकर ने मधिपर्देश के धुलिया जीने में एक धारंग राष्ट्रमित के स्थापना की और 1989 में अनिक भारतिय समिटोन के साथ मिलकर नर्मदा बचाओ अंदोलन का शुरुवाद की कब अगर देखा जाए तो उन्होंने 1989 से नर्मदा बचाओ अंदोलन की शुरुवाद किया था इन्होंने ध्यान दिजेगा एक बात ही आप सभी जो ठीक है और इन्होंने दो लोगोंने किया था मेधा पाटेकर प्लस बाबा आम्टे कभी कभी ये भी पूर्च सकता इसलि मेधा पाटेकर ने मिलकर नर्मदा बचाओ अंदोलन की ठीक है प्रस्ट शुरुवाद किया था हमाजी बढ़ना है अगले प्रस्ट की तरब इस तरह जुड़े रहिएगा आप लोग चली अगला है नर्मदा चाहिए हो गया आपका मेधा पाटेकर किस से जुड़ हुई थी नर्मदा बचाओ अंदोलन से सताद्धी एक्सप्रेस गारी का नाम किस की सत्वार्शिक से समौनित करता सभी साथी फटाफट कॉमेंट करें ये एक ऐसा प्रश्ण है जिसका उत्तार आप सभी को पता होना चाहिए जो इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं जरा आप फटाफट कॉमेंट करिएगा जी हाँ साथी हो कॉमेंट करके दिए कि प्रश्ण का जवाब जरूर दीजेगा सतापदी एकस्प्रेस गाडी का नाम किसकी सत्वार्शिकी को संबोधित करता है सभी साथी फटाफट जरूर कमेंट करें बता ही सभी साथी फटाफट कमेंट करके दिखिए काफी महत्वपुन यूनिक प्रश्ण है जो परिछा में बार बार पूछा जाता है ठिक आये इसके बारे में चर्चा करते हैं और इस बारे में जाने का प्याश करते हैं देखी सत्वारसि ये था जुहला नहरू और कब सुरू की गई थी उनकी जो सत्वारसिकी थी वो 1988 में होई और इसी समय शताबदी एक्स्प्रेस काड़ी की सुरुवात की गई थी, जो आपके परिच्छा के लिए काफी महत्पूर है, बिवित के लिए है, जी हाँ बिवित के लिए इंपॉंटेंट है, यहाँ से परिच्छा में आपके प्रस्ण जरूर से आते हैं, हम आगे बढ़ प्रदहन मंत्री पूछेगा तब अगर राष्टपती पूस्ता तक, राष्टपती में कलाम, राष्टपती में कौन गया था, कलाम प्रदहन मंत्री में कौन गया था, जी हाँ, डक्टर मनमोहन सिंग गय थे, एकदम सही जवाब, मनमोहन सिंग थे, 2005 में, एकदम सही जवा अगर राश्टपती पूछता तो डाक्टर एपी जब्दुल कलाम होता लेकिन मनमोहन सिंग पूछा है भार्थ प्रधान मंत्री पूछा है इसलिए मनमोहन सिंग होगा इस प्रश्ण का जबाब शी है एकदम रट्टा माल लीजे हर बार नरेंद्र मोदी ही नहीं होता कभी क पी डाक्टर मनमोहन सिंग भी हो जाता है इसलिए जुड़े रहिएगा साढ़े नौ बजे डेली लाइप क्लास में इलनी बिद्दुर्गेश के निसल का रिशाला निसल सिच्छाब के साथ आगे बटने मगले पश्ण की तरफ अगला पश्णाप के बीच है तेरहवे वि का डेज कौन था कि 15 में विक्तायो का ध्द्यश सभी साथी जरा फटा फट कमेंट करें 14 के वाइवी रड़ी है वाई वी रड़ी है है 15 में कौन है अब चल्ला है 15 कि को सिंग है एन के शिंग है किलियर हुआ है कि नहीं बताइए यह दिखिए यह जो थे एक अप्रील 2015 से रेकर 31 मार्च 2020 तक है 2020 तक अब यह ध्यान दिजेगा यह एक अप्रेल एक अप्रेल 2020 2020 से लेकर आगे भी 2020 तक रहेंगे किलियर अभी इनका लागू है यह चालू है यह चालू है लेकिन इस प्रश्ण में आपको बताना है तेरहामे का अध्यश कौन थे लेकिन तेरहामे के अध्यश यह पूछेगा तो विजे क्यलकर थे कौन थे विजे क्यलकर किलियर हुआ सबी साथी जरा फटाबर कॉमेंट करके बताइएगा विजे क्यलकर जो थे वे कब से कब थे बताइए 2010 से 2015 तक थे 2010 से लेकर 2012 तक थे चौधावे कौन थे वाई भी रेड़ी मतलब यह कब से कब 15 से 2020 पंद्रावा चल रहा है यह कब से कब है 2020 से 2025 एकदम रट्टा मार दीजेगा एनकेसिंग पंद्रावे है एनकेसिंग कौन सा पंद्रावे पंद्रावा पंद्रावा पुस्ता एनकेसिंग है पंद्रावे ठीक किलेर हुआ चलिए जी यहां चलिए जब आप कलास पंदाव शुरू करेंगे कुछ चमंची होती है कि आपको डिश्टरब करेंगे लेकिन आप अपने लच्च पर केंदेत रहेगा ऐसे मुर्खों के केहे आपकी बीश आते रहेंगे देखिएगा जिसकी लाठी उसका बैस सर्वाइवल आप दा फिटेश्ट ये लोकुत्ती किश्की है सबी साती जड़ा फटा फट कॉमेंट करिएगा जो लुक वीडियो को लाइब देख रहेंगे जड़ा फटा फट कॉमेंट करिए ये कि हम डिटेल में नहीं पढ़ेंगे था हम पार्टिक करेंगे को कैसे पहुचेंगे जिसकी लाठी उसकी बैस सर्वाइवल आप दा फिटेश्ट किसकी लोकित्ती थी सभी साथी फटा फट कॉमेंट करेंगे सभी साथी जड़ा फटा फट कॉमेंट करते रहे धान दीजेगा ये डारवीन का था किसका कथन था ये डारवीन का कथन था आप लोग साथ अगर आपने अभी पढ़ा होगा तो साथ इस पशले के बारे में आप जरूर जानते होंगे चाल्स डाइवेग का ये कथन था ठीक अगला है अंटारकटी का पहुचने वाली पहली भारती महिला कौन थी ये एक यूनिक प्रश्म है काफी महत्वपूण है ये आपकी जो सिच्छक भरती है जूनियर अप्रामरी की उसमें बिविद में है प् और जबाब जरूर देते रहिएगा अगर अंटारकटी का पहुचने वाले पहली भारती महिला को उन्हें फटाबर जवाब देते रहिएगा कॉमेंट करते रहिएगा ये ये सब यूनिक प्रश्म है यार जो आपके परिच्छते पहुचाती है अगर मेहर मूसा को बताया ये तो 1977 में प्रिशिप्त गुप्ता ये 1993 में किलर हुआ अगर अगर अजोला पाटिल की बात करें तो ये प्रथम महिला थी जिन्होंने 1988 में पूरे बिश्रुका चक्कर लगाया ये याद रखेगा बिश्रुका चक्कर लगाया किसने अजोला पाटिल ने मेहर मुशा अंटर्कत का पहुची थी और प्रतिशु गुप्ता उत्तरी ध्रूपर पहुची थी किलियर? अगर गीता घूस की बात की जाए तो ये भारत की पहली महिला है ये फस्ट ओमेन है पहली महिला है कौन सी पहली महिला? बताईए पैरा टूपर्स पैरा टूपर्स आफ इंडियन एर फोर्स इंडियन एर फोर्स मैंने चारों के बारें बठा दिया अब आप ज़रा कॉमेंट करके बताईए इस प्रशन का उत्तर क्या होगा तो यहां पर अंटार्कटिका पूछरा इसलिए प्रशन का उत्तर बी होगा बी फार वाज जरा आप लोग कमेंट करके बताईए कि आपको सभी विकल समझ में आ गए यहां से देखेगा उजल्वा पाटिल 1988 में पूरे बिश्व का चक्कर लगाने वाली भारत की पहली महिला दूसरा मेहर मूशा यह भारत की पहली महिला है जिन्होंने अंटार्कटिका पर 1977 पहुचकर भारत का नाम रोशन किया दूसरा प्रतीशु गुप्ता यह 1993 में उत्तरी दुरूपर पहुचने वाली प्रत्थम भारती महिला थी गीता घोष यह पहली महिला है जिन्हें पराटूपर्स आप इंडियन एयर फोर्स इसलिए इस प्रस्ण का जो सही उत्तर होगा वो बी पे बिकल पर जाता है लेकिन इसलिए आप सभी को एक बाद ध्यान देना होगा इस प्रस्ण की स्कीन सौट आप रख लिजेगा तो कि प्रस्ण से ज़्यादा उसकी ब्याक्ष्या माने रखती है लोग कहते हैं सर आपकी वीडियो बड़ी क्यों होती है देखिए अगर आपको सेलेक्शन लेना है तो व वेड़ी हम खुशनसीब हैं और आप खुशनसीब हैं कि आप ऐसे टीचर से पढ़ रहे हैं जो चारो वेकलवी की ब्याक्ष्या करता है जिसके पास जानकारी होगी जिसके आप घ्नीमात कुया ब्रुक में मैं राइट पढ़ाता हूँ ठीक है मैं आगे बटना हूँ अगले प्रश्ण की तरह इसकी इंसर्ट क्लिक करने अगला प्रश्ण है आपके पास संसार में माउंट ट्योरेश पर चड़ने वाली पहली महिला कौन है सभी साथी फटाफट कमेंड करिएगा शबी साथी जड़ा फटाफट कमेंड करते रहेगा हम आपके बीच इलनी बिद्रगेश पर निसुल्क एजेव गेश फैकल्टी ग्रूप में लाइब है ये क्लास साड़े नौ बज़े चलती है अगर आपको सलेक्सान लेना है साड़े नौ बज़े लाइब आजाएए डेल द्रगेश सरसाच करके इलनी बेद्रगेश टेलीग्राम पर जुड़े रहेगा साथियों सबी लिंक आपको टेलीग्राम पर मिलती रहेगी डेली यहां से दिखेगा अगर संसार में पूछा है जी हाँ दोस्तों संसार में पूछा इस प्रश्ण को ध्यान दीजेगा ने गलती जरूर होगा आपसे संसार में पूछेगा तू जुनको तोबई जुनको तोबई को शोलर मई 1975 कुछ लोग बच्छंद्री पाल बता रहा है तो भाईया यह भारत की है कब 1984 में 1984 ठीक है यहां पर किसका पूछा है संसार का पूछा है इसलिए इस प्रश्ण को ध्यान देना है बच्छंद्री पाल जो है यह भारत की है इसलिए जुनको तोबई इस प्रश्ण का सही इसलिए इस प्रश्ण का उत्तर क्या होगा बीस का राइट एचर होगा क्योंकि यहां पर द्यान दिजेगा यहां पर वर्ल्ड की बात कर रहा है और यह भारत की है और भारत में 1984 में है चलिए अगला माउंट एवरेश्ट पर चड़ने वाली पहली भारती महिला कौन थी अब यहां भारत की महिला की बात कर रहा है दूसरी बात इस बात को ध्यान दिजेगा अगर आपको लगे यह चैनल आपके लिए महत्तपूर्ण है इस चैनल से आप सेलेक्शन ले सकते हैं तो इसक आपका समय वहमुल और कीमती है इसे अन्य जगह पे खर्च मत करेगा और इस चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं तो कि आपका केरियर आपका एम आपका जीवन सबसे बढ़ा है इसलिए बात को जरूर ध्यान दिजेगा जो लोग इस वीडियो को लाइप दिखते हैं सबी साथी फटा फट कमेंट करें देखिये सरकारी से इचक बनने के लिए बीवित के जो पाटकरम है इसका कोई डायरा निश्चित नहीं है परश्म कहां से आ जाएगा और आपको अगर आपको चैनित होना है तो आपको ब्याख्या पढ़ने पढ़ेगी इस समय देखकर नहीं पढ़ना होगा सर जल्दी करिए भगा के पढ़ाइए यह कि हम आप क्रिकेट नहीं खिल ला है हम आप नौकरी के लिए पढ़ रहा है अगर आप ऐसा कर पाते हैं कि यह वीडियो आपके लिए महत्यपूर है वरना कोई नहीं आपके काम का नहीं हो गई है माउंटेर है वहाँ पर गर्मी के लिए तुम्हीं चरणने दिया जाता है ठीक है इस प्रेश्ट का उत्तर क्या होगा ए इसका शही जवाब होगा मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रेश्ट की तरफ देखिए सबसे कम आउंट उम्मर में माउंट टोरिष्ट पर चड़ने का विश्वर कार्ड रखने वाला विक्ति कौन सा है सभी साती ज़रा फटाफट कॉमेंट करें सबसे कम उमर पर माउंटेन पर माउंटेन पर मने परवात रोही के रूप में चड़ने वाला विक्ति कौन था यह 19 वर्ष 19 वर्ष की उम्मर में किनी वर्ष के 19 वर्ष का उम्मर में हिमाले पर विक्ति की डॉलमा ठीक है लेकिन आगे चाल कर आगे चल कर हम देखते हैं कि 24 मई 2014 को यह रिकार्ट तोड़ जाता है और मालावत पूड़ा कहां कि थी आंदर प्रदेश की कितने 13 वर्ष 11 मा यह आंदर प्रदेश की थी एक नया रिकार्डिनों ने बना दिया सबसे फटा कर भाती प्रवत्रोन के त्यास में एक नया ध्याज वर दिया अब मालावत पूड़ा मौंट औरेश पर चड़ने वाली दुनिया के सबसे कम उम्मर की लड़की होगी ध्यान दीजेगा यह 19 वर्ष के थे यह 19 वर्ष के थी लेकिन यह पहली है यह दो बार है लेकिन इसमें जो पूचा है अब नया प्रशनगर पूचा जाएगा कि पहली महिला को थी तब इसका जो एंसर होगा वो यह होगा मालावत पूणा अब इसका नया उत्तर यह होगा जो इस पिकल्प में नहीं था ठीक इस प्रशनगर द्यान दीजेगा एकदम क्योंकि अपनी दिमाग में बैठा लीजेगा यह कि अब अगर पूचा जाएगा 13 वर्स से 11 मा की मालावत पूणा है जो बिकल्प में नहीं था इसलिए डिकी डोर्मा 19 वर्स की और यह कब चड़ी थी यह 1993 में चोड़ी थी लेकिन आगे चलकर 24 मई 2014 को एक नए रिकाड़ बनता है कौन मालावत पूणा 13 वर्स से 11 मा की पूरे वर्ल्ड में बिश्व में पहली महिला बन गई भारत के एकड़म याद रखेगा ठीक है मैं आगे बढ़ाओं अगले प्रश्ण की तरफ हो सकते इस प्रश्ण की स्कीन सोट अपने पास तो रच्छे जरूर रखेगा वेकि यह प्रश्ण आपके लिए काफी महत्रपूर्य योगदान दे सकता है ठी अगला है राजसभा के लिए मनुनित चलचित्र की पहली माहिला थी शभी साती फटाफ़ कमेंट करके जवाब जरूर दीजेगा जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं जर से छिकल बजultan बा попроб कौमेंट करेगा कमेंट प्रेग जबाब जरूर दीजिएगा शबही साथी में तर जो लोग वीडियो ग्लाइब देख रहए हैं मिझो रास्वाफ दान ले जबाएं लेकितन नर्गी सिर्प्ष्ण का श्रही जबाब होगा कब 1980 में ठीक है ए इस बिकल्ब पे सभी ताला लगाएंगे किलियर मैं आगे बढ़ आगले प्रश्ण की तरफ अंत्रश में जाने वाले प्रथम भारती अमेरिकी महिला को उना है शबी साती जल्दी जल्दी जबाब देते रहे और अगर आपको बहतर लगे दिए वीडियो को अपने हर साथी मित्रों तो पहुचाते रहे बताएंगे अंत्रश में जाने वाली प्रथम भारती महिला को है कॉमेंट करिए जबाब दीजे गलत या सभी को जबाब देना है जिन साथियों ने वीडियों को लाइक किया है इस श्वर करें इस चैनल के माध्यम से अपनी सफलता की लगातार सीड़ों को उपर बढ़ते रहे और एक मिजेता के रूप में एक सफल बिक्तित के रूप में आप भी उबरे और अनलाइक करने वाले जिन्दकी भर यही काम कौन थी तो भीया यह कलपना चौला थी इनकी मृत्ति हो गई थी और यह देश के लिए बड़ा धर्दनाग था और 2003 में मृत्य कभी थी 2003 में एक कंत्रिश अभ्यान के दौरान ही मृत्त हुई थी ठीक इस पर सब्सक्राइब कोलंबिया में था वहीं भी दुरगटना गस् ठीक डीज प्रशन का शही जवाब हमाएं हस्त लीपियों में मूल संस्थापक कौटिल के अर्सास के सांद पादक कौन थे एकदम यूनिक प्रशन है शबी साथी जरा फटा-फट कॉमेंड करें और निंग क्लास नोट से समधी तकि किसी भी जिक्र के लिए इस नंबर पर से बाकी भी क्लासेश हैं ठीक उसके लिए आप टेलीग्राम पर जुड़े रहेंगे डिस्केप्शन उसकी लिंक है और वहां से आपको पीडियाफील्स की मिलती रहेगी ध्यान दिजेगा हस्त लीपियों के मूल संस्थापक और कौटिल के अर्सहस्त का संपादक कौन था इस प्रशन का उत्तर होगा आर्ग शामा सास्त्री कौन होगा आर्ग शामा सास्त्री ये रोद्र पटना के शामा सास्त्री थे कहां के रोद्र पटना रोद्र पटना ठीक ये महसूर इस्थीत औरियंटर रिसस इंस्टूट के पुस्तकालियों संस्कित के मिलत्वान भी थ इस प्रश्ण का उत्तर C होगा C को जित्ते लोगों ने तला लगाया उनके जबाब सही होगा हम आगे बढ़ रहे हैं निम्खित में से किसे वाक पटू वक्ता कहा जाता है एकदम से आसान सा प्रश्ण है आपको जबाब जरूर देना चाहिए ये बिवीद का प्रश्ण है जहां साथ की भरती परिच्छन जूनियर और प्रामरी दोनों में दो से पांच नमबर तक के प्रश्ण आएंगे अगर आज किसी रिज़ आपने पढ़ा होगा वाक पटू वक्ता कहा जाता है जरा कॉमेंट करिएगा वाक पटू वक्ता किसे कहते है देखिए ये गुपाल किस गोखले कहा जाता है ये महत्मा गांदी के राजनीती गुरू थे तो इस प्रश्ण का जो सही बिकल्प होगा वो ए पर ताला लगेगा किस बिकल्प ताला लगाने काम होगा ए पर ताला लगाने का काम होगा और इस प्रिश्ण का सही जवाब भी होगा हम आगे बढ़ रहे ह। शमुद्री रास्ते से सर्पतम संपून प्रित्वी का चक्कर लगाने का स्रे निम्लिखित मेंशे किशे दिया जाता है तो साथी मित्र, भावी सिचक, भावी सिचका, भावी अध्यापक क्यों अध्यापका जड़ा कमेंड करिए और जबाब दीजिए इस बिवित के पाटिक्रम में समुद्री रास्ते से सबसे पहले संपून प्रित्वी का चक्कर लगाने का स्रे किशे दिया जाता है एक अदम सही जबाब है फरडी ने मैगिलन को दिया जाता है ये पुर्तगाली थे ये पुर्तगाली थे ठीक हम आगे बढ़नागे पुर्शन की तरह चलिए आज क्लासे हाँ पर खतम हो जाता है फिर आगे मिलते हैं अगले क्लास के लिए और ओन्लाइन जुड़े रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवार अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई प्रशन हो, तो जरूर कमेंट करके पूश सकते हैं जोनपुर जोनपसे क्लासेज आपके लिए लाइब चलती है, अन्य क्लासेज के लिए आपको जुड़े सकते हैं शबी साथी अगर आपको ये क्लास प्रदिर पढ़ने से चक भरते लिखित परिचा के लिए साणे नौ बजे लाइब आ जाईएगा, राइट टाइम एलारम लागा लिजेगा, इसके अलामा यदि आप अन्य क्लास पर पढ़ना शाते हैं तो उसके लिए आप टेलीग्राम आप स्टॉल करिएगा, अगर पहले स्टॉल नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, क्लिक करके जुड़े या दुरगेश सरसाच करिएगा बीना स्पेस के इल लने पर दुरगेश से जुड़िएगा, फेस्बुक पेज, इस् मेहनत, उमीद के साथ मेहनत कर रहे हैं, आपकी भरती परिच्छा में आपका चैन सुनिश्चित हो, आपके माता पिता, आपके परिवाद, आप सभी के लिए कुछ बहतर करें और एक अध्यापक और अध्यापका के रूप में अपने करतब्यों का निर्भान करें, बहुत आपके हम सिच्चक भरती की एक और पैच की सुरुआत करेंगे, तो उमीद करते हैं, आप लोग जुड़े रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे, और हम भी आपके साथ देंगे, कोई प्रशन हो, कोई डाउट हो, तो जरू कमिन करके पूछिए, हम आपके जबाब देने के लिए बैठे हैं, और तकपर और तयार हैं, बुक के लिए हमने एक वीडियो बनाई है, उस वीडियो को देख लीजेगा, और दिस्किप्शन में मिल लाएगा, वहाँ पे सब कुछ आपको पता चल जाएगा, और कोई सवाल, और किसी भी सवाल के लिए, आप लोग इस्ट बहुत धन्यवाद बहुत अच्छा लगा, ठीक है, जी एक्ता जी धन्यवाद आपका, कलपना जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका, विनो जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आप लोग जुड़े रहेगा, और अपने जीलो में सेर करते रहेगा, और कर भला तो हो भ कोई बात ने लेट होगे वीडियो को बाद में देखेगा कई बार देखेगा और सभी कंटेंट को नोट करते चलेगा ताकि आप भी जल्दी से शफल हो ठीक है चलते हैं तब बाई बाई अपने सभी ग्रूप में शेर कर दीजेगा और हो सके तो इस्टेटा तो भी जगह दे दीजेगा ठीक है जी हां मैं जौनपुर जनपद में और चैनी तो आपके लिए निसुर्ग सिछा लेकर रहा हूं जी एकता जी हां होने शुलने आपक क्लास में जैन जै भारत बंदे मांत्रव